पटना विश्विदाली का एक तूराना इतिहास रहा है मैंने अभी जो भासन दिये उसमें भी कहा कि बीच में थोड़ी सी कमी आई थी और उसका जो इतिहास बहुत डाउन्फॉल हुआ था उस downfall से हम लोग उपर उठने की प्रयास कर रहे हैं और बहुत उपर उठ चुके हैं और बहुत जल्दी हम लोग पुराना पटना इंवर्सिटी का गरिमा था उसको प्राप्त करने वाले हैं सर बार-बार Central University की मांग की जाती हैं यहां तक कि हमारे मुख्यमंत्री नभी बात की थी प्रधान मंत्री से की दिया जाएं लेकिन सियासत सिर्फ होती है इस पर लेकिन कुछ देखा नहीं जाता तो क्या कहेंगे इस पर देखिए Central University हो ए इस्टेट University हो, University का काम है बच्चों को पढ़ाना, Research करना, Research Publication करना, तो जो काम University का होता है वो काम हम लोग आजकल कर रहे हैं, हमारे सारे सिक्षक Research में लगे हुए, Research Project अप्लाई कर रहे हैं, मिला भी है और वो लोग काम कर रहे हैं, Central University आएगा तो उसमें भी Fund मिले हैं, अभी 300 से उपर हम लोग infrastructure के लिए मिले हैं, और हम लोग सहित्पूर्ट डेवलप करने के लिए भी 7500 करोड का प्रोजेक्ट हम लोग जमा किये हैं, तो हर फिल्म में राजसरकार से हम लोग को सपोर्ट मिलना है, और अभी जस्ट हम फिर हम लोगों ने भेजा है के लिए राजसरकार को इसमें भी लगे हुए हम लोग कमिलेगा, तो में परपस है बच्चों के पढ़ाहिका और रिसर्च का काम हम लोग करना हैं. सर ये बच्चों के लिए तो सही है लेकिन अगर राजनीती की बात की जाए तो बिहार में राजनीती बस युनिवर्स्टीज पर ही होती है इसमें जो जहां तक आप सेंटर इंवर्शिटी के बात कर रहे हैं 107 साल पूरा ना है जरूर इसको कंद्रियवी से विदाले का दर्जा मिलना चाहिए था नहीं मिला इसमें हम लोग एकैडमिक परसंस हैं इसमें हम लोग को कमेंट्स करना अच्छी बात नहीं है तो क्या कारण है लेकिन हम लोग की जो ड्यूटी है हम यह सेंटरल इंवर्शिटी के बात करें काम मेरा वही है और हम लोग अपना काम कर रहे है सर जब Nack के टीम आय थी तो पटना कॉलेज को C grade दे दिया गया था, क्या ऐसा हो गया और साथी साथ अगर हम बात करे तो वहाँ पर canteen की सुवदा नहीं थी, लेकिन Nack के टीम के लिए canteen बनवाय गया था और पटना कॉलेज में canteen अभी बंद कर दिया गया है, तो क्या इस अपती infrastructure में आता है उसमें साथ पार्ट में नैक को माटा हुआ है जिसमें कि infrastructure पर उतने मार्ट नहीं है जीतने मार्ट की और सब के category में है तो main है कि जो research का जहां तक सवाल है मैंने बोला कि शुरू में research की जो इस्तिती थी थोड़ा downfall हुआ था अब हमेरे सिक्चक सजग होगा है अबने देखा होगा कि आदमी जब बहुत उचाई पर चला जाता है तो आदमी थोड़ा आहम हो जाता है कि हमसे बड़ा कोई नहीं है और धीरे-धीरे downfall होता है उसको होस नहीं रहता है जब तक कि maximum negative पर नहीं चला जाता है तो कारण है जो downfall हुआ है उसके बाद कि Central University से कहीं अवल दर्जे की पढ़ाई हम लोग व्यवस्ता कर रहे हैं रिसर्च कर रहे हैं Central University हो या नहीं हो में जो University का काम है वो हम लोग काम कर रहे हैं अगे जा कर ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं आयसा कुछ देखा जा रहा है नहीं देखिए इसमें कुछ लड़कों का जो था जो अलॉट्मेंट का भी कुछ तुरूटियां थी जो बच्चे पास कर गए वो लोग भी यहां रहते थे पुलोग अपना रहने के लिए कुछ इ इंवाइर्मेंट क्रियेट करेंगे तो जो जेनमीन हो नहीं आ पाएंगे तो हम वहा रहा पाएंगे अपने देखा होगा पिछले जो घटनाय गटी उसके बाद हम लोग ने चारो होस्टल को अर्मिसेशन के माध्यम से उसको सील कर रखा था सील किया करीब चार महीना सील एक बहुत बड़ी बात है अर्मिसेशन को यह करने के लिए और अभी जो उसको हम लोग मेरिट कम च्वाइस बेसिस पर उसको इलॉट्मेंट भी कर रहे हैं एक दूहोस्टल हो भी गया है और मैं जैनुवीन बच्चों का इलॉट्मेंट हो रहा है तो बिल्कुल यह थे ग झाल झाल